असलाव अलेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम नर्फ इंपल्स जो के सेटिंगे रपालेजी चैप्र नुमर त्री का नॉपिक है इसके लेक्षर नुमर टू को हम दिसकस करने जारे हैं लेक्षर नुमर वन में हमने न्युमर प्रेंट्र बस नर्फ इंपल्स को पहना स्टेश था उसको मने डिसकस किया था आज की इस वीडियो के हम इसके नूसरे स्टेज जिसका नाम है एक्शन पूटेंशिट उसको हम सबने जा रहे हैं कि इस लेक्चर को शुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जो कि सिंपोर्ट बीज यह अब को रिशीव हो सके तो आई हम स्टार्ट करते हैं एक्शन पूटेंशिल को जो को डिटेल में डिसकस किया था जो की लेक्शन नपर वन था और आज लेक्शन नपर तू में एक्शन पूटेंशिल की तरफ हम पढ़ने जा है डिटेंशिल की निएरोन निएरोन की मेंब्रेंशिल के अराउंड जो भी पूटेंशिल होता है जो भी पूटेंशिल होता है उसे हम नाम देते हैं अगर निएरोन को स्टिमिलस मिल जाता है तक टेच्च साउंड वाइब्रेशन कोई भी स्टिमिलस अगर मिलता है कोई भी जब स्टिमिलस उसे मिलता है तो जो भी प्रोसेस होता है उसे हम कहते है एक्षिल कोटेंशिल तो जब भी स्टिमिलस मिलता है कि क्या होता है तो तेंप्रेरी रिवर्सल उसे होती हो रिवर्स होता है रिवर्सल रिवाएगी मतला माइनस वाले जो वटेज में वह प्लस वाला हुह रहे हैं The Temporary Reversal of Polarity एक Unlocalized Part of Neurone निरोन की Membrane की जो Polarity होगी वो रिवर्स नहीं होगी एक मकसूस हिसा जब भी स्टुमलेस ऐसे मिलेगा जब भी उसे स्टुमलेस मिलता है टच के जरीए, साउट के जरीए, वाइबरेशन के जरीए तो उस निरोन की Membrane का एक Localized हिस्सा जो होता है उसकी Polarity जो होती है वो Friction of Second के लिए क्या हो जाती है रिवर्स हो जाती है The Temporary Reversal of Polarity इन Unlocalized Part of Neuronema वहें इस्टुमलेस यानि निरोनीमा के Localized Part की Polarity का Reverse हो जाना जब उसे क्या किया जाए जब उसे Stumulus दिया जाए उसे हम कहते है एक्षियन पूटेक्शन अब एक्षियन पूटेक्शन को डिटेल के सबते जा रहे है एक्षियन की तरफ हम आते हैं तो थोड़ा से मैं आपके बाद बताओ वह यह क्या था अब इस में विए अला तारह यही है तू पिसर पी चैनल रखे रहे हैं एक किराते हैं जो किसे सोडिया मांइंस को और बाहर ले जाने में क्या कर सकते हैं मददकार सामिए यह सकते हैं न दूसरे किराते हैं तो सबस्क्रेइब है मैं आइन्ज सबस्क्राइब में आई होता है। जिए वह बाति नाई किक्राइब है। तो जैसे क वह भी कोणता है शुडियम माउन जे होते हैं जो पाहर से अंदर अना चुछा है और ऋसैने हम वह कर देर से गूरुक है कशी ऑं संटतीम सै उसे पाहर से अंदर आता है ऊपने सांठ चार्ज में लेकर आएगा तो हमेंगा वें टेस्टुमिलास इस रिसीट भाई नीरो नीमा सोडियम चैनल सब्सक्राइब, सोडियम चैनल खुल जाते हैं एस रिजर्ट, सोडियम आइंस आर मुव फ्रॉम आउटसाइड तो इसाइड आउटसाइड से अंदर आदर हो जाएंगे एस रिसल्ट आउट जाएंगे, माइटसाइड और आपति लिए ओन्यूरीमा चैनल सब्सक्राइब, सोडियम चैनल कुल खुल गए, सोडियम आउटसे वो क्या हो रहे हैं बहार से अंदर की तरफ आए, तो यहाज भी जा होगा और प्लस 40- neurology, this process is known as deep polarisation. होगा ये, कि Sonia mình आइस तरह सता आएंगे, तो मैनिस चार्ट करोंगर जायांगा? मैनिस चार्ट जोख़ोंता है. Sonia मारए, मैनिस 50 होगी, मैनिस 40 होगी, मैनिस 40 होगी, मैनिस 40 से मैनिस 30, मैनिस 30 से मैनिस 20, थी मैनेस 10, 0 ठको्चें, फिरुम से मसीछ सोन्य अबारा है मसीछ सोन्य मारा प्लस 10, 20, 20, 20, 40, 40, पर ये सर्णसला चलता है उसमेड़ीघ्न ब्लस 14odor में बर्यर्णा प्लस 40 a.B. अब BE ॐल्म आगे बात है, लेकि ये सर्णसला कलता है प्लस 14 मिलीवल्ट अप इस प्रोसेस को नाम देते हैं डी-Polarization यानि पहले वाली जो Polarity है उसका खतम होना डी का मतलब खतम होना होता है उसकी Polarity का खतम होना तो यहां से ने कि यहां तक माइनस 65 सोडियम जैसे से आता जाएगा मैनस 65 मिलीवल्ट से प्लाइटी जोटी गई और यह प्लस 40 तक गई और यहां से ने कि यहां तक यह तक यह नाम देते हैं Depolarization का प्लस 40 पर जाकर जाएगा प्लस 40 मिलीवल्ट sodium channels are closed and leaky potassium channels are open As a result of this, the polarity of Niro-Lewa changes from प्लस 40 मिली वाल्ट तो 0, and then 0 to minus 65 मिली वाल्ट, this process is known as repolarization. अब दिखो हुआ थे, प्लस 40 मिली वाल्ट तो, प्लस 40 मिली वाल्ट तो, यह सारा प्रोसेस था दीपोरिण कुछा है, प्लस 40 मिली वाल्ट पर सोटेट चैनल क्या हो जात नहीं हो बंद जात में, और लीकी potassium channels जो होते हैं, वो उपन होते हैं, याद रहे, इसके लिए वाल्ट समालवाद लीकी, क्यों? हमने लास्ट नाइट बाप की थी कि potassium ions की concentration है, वो अंदर जादा है, potassium ions की concentration जो है, वो अंदर जादा है, तो जैसे ही potassium channels उपन होते हैं, तो potassium ions की अंतर हैं, वो अंदर से बहाड जाना शुठाते है, potassium ions की क्यों यह सब और बाप की साहर बाप की दकनी और डिदम आप धर खुरता हैं, और आएसकर्स का potassium जिसे जिसे जाना शुरु हो जाएगा तो ये प्लस 40 क्या हो जाएगा से 30, 30 से 20, 10, 0, माइने से 30 , 30, 40, ये potation जाना रहेगा और माइनस 65 MILLIONวल्ट ये potation जो हैं वह बहार जाते रहेंगे तो हमें का एक प्लस 40 मिली वॉल्ट, sodium channels are close, sodium channels बढ़ जाते हैं, and leaking potassium channels अबगा, leaking potassium channels बुल जाते हैं, as a result of this, जिसके नतीजें है, polarity of Neolema changes from, polarity change हो, तो प्लस 40 से 0 तक जाएगा, और 0 के बार अगर potassium दुबारा जाया है, तो क्या होगा, 0 से minus 65 मिली वॉल्ट तक जाएगा, this process is known as, this process is known as repolarization, और इस पूरे process को हम क्या नाम दे रहे है, repolarization का, और हमें नौट करती है, यहां एह पार दे की, this wave of depolarization and repolarization is known as action potential, यह जो depolarization हुआ, और यह depolarization हुआ, इन दोनों को कमभाई हम क्या नाम देते है, इन दोनों को कमभाई हम नाम देते है, action potential का, तो यहां सब्सक्राइब हम आज के लेक्षर नंबर टू जो है action potential का मकमल हुआ, lecture नंबर बन में हमने रेस्टिंग में potential को पूरा समझा था, वो लास्मी देखिए हैं तो ही यह lecture समझ में था, आज ही action two जो है मकमल हुआ, lecture नंबर थ्री में इंशालला हम propagation of impulse or science के topic को डिसकस करें ने तो उसको भी देखिना मन मिलिये था, अगर आपको हमारे यह lecture समझ में आया है, पसंद आया है तो वीडियो को लाज़मी लाइक करें, comment अपना फील में लाज़मी देऊ और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें, अपना हम ज़रूर अदा करें, याद रहें बहुत से स्टुनेंट हैं जो गवर्मेंट कोलेजिस के बाद एक्सपेंसिव कोचिंग सेंटर्स को आफोर्ट केने की सलायत नहीं रखने, तो आपका इन वीडियोस को जादा से जादा शेयर करना, उन तक पहुंचाना, आपके रहें सब का जादिया बन सकता है, याद रह ये इस साल में ये काफी इंपोर्टन सवाल भी है, थेंट यू मेरी मच, अलाहाद